Good evening friends, welcome to all of you. और आज के वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं osi model के बारे में। ये नेटवर्किंग का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है एंड सबसे कंफ्यूजिंग भी, बट इसको हम आज जितने आराम से सीखेंगे उसमें आपको ए टू जेड सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे। ये कंप्यूटर सीरीज का जो वीडियो है इसमें अभी तक हम डिस्कस कर चुके हैं history of computer, hardware, software, input devices, output devices, memory, operating system, languages, number system and logic gates. इसके बाद हमने नेटवर्किंग का पार्ट वन किया था जिसमें हमने सारे components, type of networking, topologies क्या होती हैं, डिवाइसेस कौन कौन सी यूज़ होती हैं, जैसे रिपीटर आपके हो गए, मॉडम हो गए, इन सारी चीज़ों के बारे में सबकी फंक्शनैलिटी समझी थी। और आज हम डिस्कस करेंगे O S I model. O S I model अपने आप में इतना इंपॉर्टेंट है कि ये इवेंट गेट के एग्जाम में भी पूछा जाता है। अगर आप एस ओ का एग्जाम भर रहे हो, आपने एम सी ए किया है तो भी ये पूछा जाता है, या कोई भी बैंकिंग का एग्जाम या कोई भी ऐसा एग्जाम हो जिसमें कंप्यूटर पूछा जाता है तो osi model जरूर पूछा जाता है। चलिए अब बात करते हैं osi model की। ठीक है, देखिए osi model, O S I, इसको अगर फुल फॉर्म में कहा जाए तो इसको एक्चुअली में कहा जाता है I S O O S I model. ठीक है, ये क्या कहलाता है, I S O O S I model. I S O ने इस osi model को डेवलप किया है। osi का फुल फॉर्म होता है ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन, यानी एक तरीके से ऐसा मॉडल जो कि किन्हीं दो डिवाइसेस के बीच में डेटा को शेयरिंग करने के लिए यूज किया जाता है। सपोज आपको अगर कंप्यूटर में एक ड्राइव से दूसरी ड्राइव में डेटा ट्रांसफर करना है तो वहां पे होस्ट एक कॉमन होता है जो कि डेटा ट्रांसफर कर देता है। परंतु अगर नेटवर्क पे आपको यहां से किसी और जगह पे आपको कोई भी डेटा भेजना है तो आपको बहुत सारे rules and functionality follow up करनी पड़ेंगी। आप ये मान के रखिए कि अगर एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में डेटा कोई भी भेजा जाता है, जो भेजने वाला होता है वो सेंडर कहलाता है और जो रिसीव करने वाला होता है वो रिसीवर कहलाता है। अगर नेटवर्क से होकर के कोई भी डेटा जाता है, किसी भी तरीके से कोई पैकेट जाते हैं, तो उन पैकेट को काफ़ी सारी फंक्शनैलिटी को फॉलो करना पड़ता है। ठीक है, तो कौन कौन सी फंक्शनैलिटी अगर अप्रोक्सीमेटली माना जाए तो लगभग सत्तर फंक्शंस होते हैं जो कि फॉलो किए जाते हैं। अब अगर आपको यहां से यहां तक डेटा भेजने के लिए सत्तर फंक्शंस को फॉलो अप करने के लिए कोई एक डिवाइस या कोई एक कंपोनेंट बना दिया जाए तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो जाएगा। इसलिए क्या किया गया, I S O ने एक मॉडल डेवलप किया जिसको हम कहते हैं osi model. ये एक रेफरेंस मॉडल कहलाता है। क्या कहलाता है? ये कहलाता है आपका रेफरेंस मॉडल। ठीक है, क्यों कहलाता है? क्योंकि इस मॉडल का सिर्फ रेफरेंस किया जाता है, इस मॉडल से सिर्फ रेफरेंस लिया जाता है। जबकि अगर प्रैक्टिकल यूज की बात की जाती है तो आज भी प्रैक्टिकल यूज में T C P I P model को यूज किया जाता है। ठीक है, जो आपका T C P I P model है ये यूज किया जाता है और रेफरेंस के लिए लिया जाता है आपका O S I model. ठीक है, चलिए अब बात करते हैं इसमें होता क्या है। इसमें बेसिकली फंक्शनैलिटी को कंफर्म करने के लिए सात लेयर्स में डिवाइड किया गया है। ठीक है, सारी फंक्शनैलिटी को क्या किया गया है आप जानते होंगे, O S I layers में सात लेयर्स होती हैं, O S I model में सात लेयर्स होती हैं। तो कौन कौन सी वो लेयर्स होती हैं चलिए समझते हैं। ठीक है, देखिए इसको हम बॉटम अप अप्रोच से भी फॉलो अप करते हैं। बॉटम अप अप्रोच का मतलब क्या होता है, जो बॉटम की लेयर होती है वो पहली लेयर कहलाती है। सो, सबसे नीचे वाली लेयर कहलाती है हमारी फिजिकल लेयर। ठीक है, फिजिकल लेयर। उसके ऊपर वाली लेयर हमारी कहलाती है सेकंड नंबर की डेटा लिंक लेयर। आज हम इतने आराम से समझेंगे कि आपको इसमें कुछ भी भूलने का मौका ही नहीं आएगा। ठीक है, थर्ड नंबर पे आती है नेटवर्क लेयर या नेटवर्किंग लेयर। ठीक है, फोर्थ नंबर पे आती है आपकी ट्रांसपोर्ट लेयर। ठीक है, और जो ट्रांसपोर्ट लेयर है इसे ही हार्ट ऑफ O S I model कहा जाता है क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट यही होती है आपकी। ठीक है, फोर्थ नंबर पे हो गई। फिफ्थ नंबर पे आती है सेशन लेयर। ठीक है, एंड सिक्स नंबर पे आती है presentation layer and seventh number पे आती है आपकी एप्लीकेशन लेयर। क्या आती है सेवन नंबर पे? एप्लीकेशन लेयर। ठीक है, अब एक बात समझिए भाई, बात क्या कहते हैं, अब इस लेयर्स में नॉर्मली अगर पूछा जाए कि पहली लेयर कौन सी होती है तो हमेशा कौन सी हम कहते हैं फिजिकल लेयर, पर it's depend on approach कि वो लेयर्स किसके लिए पूछी जा रही हैं। देखिए हमने अभी बात करी थी सेंडर और रिसीवर, तो जब भी डेटा भेजा जाएगा तो एक बार सेंडर के लिए सारे लेयर्स काम करती हैं और एक बार रिसीवर के लिए सारी लेयर्स काम करती हैं। तो अगर हम बात करते हैं यहाँ पे जो फिजिकल लेयर फर्स्ट है ये होती है अकॉर्डिंग टू the receiver. ठीक है, अगर रिसीवर के लिए फर्स्ट लेयर पूछी जाए तो हम हमेशा कहेंगे फिजिकल लेयर, जबकि इसी का रिवर्स हो जाता है अगर सेंडर के लिए पूछा जाए कि सेंडर के लिए फर्स्ट लेयर कौन सी होती है। देखिए यहीं पे कंफ्यूजन होती है। नॉर्मली अगर कुछ नहीं दिया जाता है और पहली लेयर पूछी जाती है तो हमेशा फिजिकल लेयर लेते हैं, बट अगर क्वेश्चन में हाईलाइट कर दिया कि सेंडर के लिए फर्स्ट लेयर कौन सी होगी तो सेंडर के लिए एप्लीकेशन लेयर ही आपकी कौन सी फर्स्ट होगी, ये सेकंड होगी, ये थर्ड होगी, ये फोर्थ होगी, ये फिफ्थ होगी, ये सिक्स होगी और ये सेवेंथ होगी। ठीक है, अगर सेंडर की बात की जाती है, रिसीवर की बात की जाती है तो पहली लेयर फिजिकल लेयर होगी, दूसरी डेटा लिंक लेयर, तीसरी नेटवर्किंग, चौथी ट्रांसपोर्ट, पांचवी सेशन, छठी प्रेजेंटेशन और सातवीं होती है एप्लीकेशन। अब एक बार इनके ऑर्डर को याद करने का तरीका समझ लेते हैं कि इनका ऑर्डर इसी ऑर्डर में कैसे याद करेंगे।
देखिए इसका हम ले लेते हैं P, इसका हम ले लेते हैं D, इसका हम ले लेते हैं N, इसका ले लेते हैं T, इसका ले लेते हैं S, इसका ले लेते हैं P और इसका ले लेते हैं A। ठीक है, अब आपको P D N T S P A याद करना है, या तो ये याद कर लीजिए या तो एक छोटा सा सेंटेंस बना देते हैं। क्या बना देते हैं? P से हमने कह दिया प्यारे, ठीक है, D से कर दिया दोस्त। आपका कोई भी ऐसा दोस्त हो जिसका नाम N से आता हो, सपोज नरेंद्र ले लो, कुछ भी ले लो आप, नोनू ले लो, नरेंद्र ले लो, ठीक है, आपने नरेश ले लिया, ठीक है, कोई भी आप नाम ले लीजिए, आपका जो भी फ्रेंड आता हो, N से नरेंद्र ले लिया, तुम्हारी, ठीक है, तुम्हारी शादी, ठीक है, पर आऊंगा, ठीक है। चलिए भाई हमने एक सेंटेंस बना दिया, प्यारे दोस्त नरेंद्र तुम्हारी शादी पे आऊंगा, ठीक है। P से हो गया प्यारे, D से दोस्त, N से नरेंद्र, T से तुम्हारी, S से शादी, पर P से पर आऊंगा। अब देखिए P से हो गया फिजिकल लेयर, D से हो गया डेटा लिंक लेयर, N से नेटवर्किंग लेयर, T से ट्रांसपोर्ट लेयर, S से सेशन लेयर, P से प्रेजेंटेशन लेयर और A से एप्लीकेशन लेयर। यानी आपको एक सेंटेंस में पूरा का पूरा ट्रांसपोर्ट लेयर से लेकर के present physical layer, physical layer से लेकर के एप्लीकेशन लेयर, सारे के सारे लेयर्स का ऑर्डर याद हो गया, ठीक है। अब हम समझते हैं इनको कहते क्या हैं या ये कैसे काम करती हैं या ये क्यों काम करती हैं। देखिए भाई, ये जो बेसिक की तीन लेयर्स हैं ना, नीचे वाली तीन लेयर्स, इन तीनों लेयर को हार्डवेयर लेयर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Hardware layer. क्यों? क्योंकि ये बेसिकली हार्डवेयर लेवल पे काम करती हैं। अभी इनकी फंक्शनैलिटी समझते हैं। इसको कहा जाता है heart of O S I model, heart of O S I model, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट हमारी ट्रांसपोर्ट लेयर ही होती हैं। सबसे इंपॉर्टेंट हमारी क्या होती हैं? ट्रांसपोर्ट लेयर्स होती हैं, ठीक है। और ये जो तीन लेयर्स हैं इनको अपर लेयर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अपर लेयर, क्योंकि ये ऊपर में काम करती हैं, ठीक। अब हम समझते हैं इन सारी लेयर्स का काम क्या होता है, ये कैसे काम करती हैं। देखिए, अगर आपको कभी भी कंप्यूटर पे एक फाइल दूसरी जगह पे भेजनी है तो हम क्या करते हैं, नेटवर्किंग पे सारी की सारी चीज़ें हमेशा O S I model को फॉलो अप करते हुए जाती हैं। एग्जाम्पल समझिए, एक कहानी की तरीके समझ लेते हैं या प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन है। अगर सपोज आपको कहीं भी कोई कोरियर भेजना है, ठीक है, कोई एक बड़ा बॉक्स है जिसको आपको कोरियर में भेजना है, तो कोरियर क्या आपके घर से जाएगा? नहीं। देखिए, तो इसका मतलब क्या है, कोरियर पहले आपके पास रहेगा, तो आपके पास वो फिजिकल स्थिति में रहेगा, यानी वो कौन सा हो गया, फिजिकल लेयर हो गया, ठीक है। फिर आप कोरियर को ले जा करके कोरियर एजेंसी को दे देते हो। मान लेते दो तीन बॉक्सेज हैं आपके, वो आपके दो तीन बॉक्सेस आपने बंच किया और बंच बना करके उनको दे दिया कि सर ये सारा का सारा सामान हमें लखनऊ से दिल्ली ले जाना है, ठीक है। तो अब आपने क्या कर दिया, डेटा की कनेक्टिविटी कर दी। आपका डेटा आपसे जा चुका है और कोरियर वाले के पास है, पर वो अभी भी उसी शहर में है।
ठीक है, आपसे चल चुका है पर वो यहाँ पे अभी उसी शहर में है। फिर वो क्या करेंगे, इसको दोबारा से पैक करेंगे। पैक करने के बाद में आपके घर से एड्रेस लेंगे और जहाँ पहुँचाना है वहाँ का एड्रेस लेंगे, then उसे नेटवर्क पे डाल देंगे। ठीक है, यानी अब वो वहाँ से गाड़ियाँ चल दी, वहाँ से गाड़ियाँ चल दी। चलेंगी कैसे? ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू। ट्रांसपोर्ट का मतलब क्या होता है? किसी न किसी व्हीकल के थ्रू कोई चीज़ कहीं से ले जाई जाए। यानी अभी फिजिकल लेयर में वो चीज़ आपके पास थी, डेटा लिंक लेयर में मतलब आपने उसको नेटवर्क पे जस्ट अभी पुट किया है, यहाँ से जाएगा नेटवर्किंग, अब वो नेटवर्किंग में जा चुका है, अब वो वापस नहीं मिलेगा आपको। ठीक है, नेटवर्किंग लेयर में क्या है, डेटा आपका नेटवर्क में जा चुका है। जैसे सपोज आपको कोई ईमेल भेजनी है, जब आप टाइप कर रहे होते हो तो वो आपके फिजिकली आपके पास में होती है, जब आप उसको अटैच कर रहे होते हो तब वो डेटा लिंक लेयर पे काम कर रही होती है। जैसे आप उसको सेंड करते हो, देखिए आउटबॉक्स और सेंड में अंतर होता है। आउटबॉक्स में वो आपके पास से जा रहा है और सेंड में वो आपके पास से जा चुका है। ऐसे ही कोरियर आपके पास से नेटवर्क में जा चुका है। अब आपके मोबाइल से कोई मेल गई तो गई कहाँ, कैसे जाएगी? किसी ना किसी शॉर्टेस्ट पाथ का यूज़ करके रिसीवर तक पहुंचेगी। सपोज यहाँ से दिल्ली जाना है तो वाया लखनऊ से अगर दिल्ली जाना हो तो क्या वाया मुंबई जाएंगे कि ये वाया कानपुर या वाया आगरा जाएंगे, कैसा रूट लेते हैं? तो वो ट्रांसपोर्टेशन का मोड डिसाइड करता है, शॉर्टेस्ट पाथ लेता है। उसके बाद अब शॉर्टेस्ट पाथ से वो जा तो रही है, सेशन क्या करता है? देखिए सेशन का मतलब होता है ड्यूरेशन। सेशन का मतलब क्या होता है? ड्यूरेशन। जैसे आप कभी ईमेल में लॉगिन करते हो, थोड़ी देर रुकते हो, फिर या तो जितनी देर रुकते हो उसके बाद या तो ऑटो लॉग आउट हो जाता है या आप लॉग आउट कर देते हो। यानी जितनी देर आप वहाँ पे रहते हो उतनी देर आपकी सिक्योरिटी को एश्योर कराने का काम सेशन लेयर का होता है और आपके सेशन को मेंटेन रखने का काम भी किसका होता है? सेशन का। यानी अगर आपने कोरियर भेजा है और आपने कोरियर सपोज दो हज़ार बीस में भेजा है तो वो दो हज़ार बीस में दो दिन, चार दिन, छः दिन में पहुंच जाना चाहिए ना। जो टाइम ड्यूरेशन की ड्यूरेबिलिटी होती है उसकी कंफर्मेशन करता है सेशन लेयर। ठीक है, यानी मेल पे आपका जो पैकेट गया है आपसे तो सेंड कर दिया, वहां पे पहुंचा नहीं पहुंचा इस बात की गारंटी क्या करता है? Session layer. जैसे आप यू पी आई में पैसे ट्रांसफर करो तो सेशन बताता है कि पैसे अगर अभी गए हैं तो एक घंटे, अगर आप एन ई एफ टी से करते हो तो एक घंटे के स्लॉट में पहुंच जाने चाहिए। आप मैसेज करते हो, पहले जैसे पहले के ज़माने में होता था मैसेज सेंड कर दिया अभी पहुंचा नहीं, भाई पहुंचा नहीं भेज दिया तो गया कहाँ, तो वो टाइम ड्यूरेशन सेट करता है आपका सेशन लेयर। फिर प्रेजेंटेशन लेयर क्या करता है? प्रेजेंटेशन लेयर कहता है कि चलो वो पहुंच गया, अब वो दिखेगा कैसे? सपोज हमने चार बॉक्सेस अलग अलग भेजे थे, अब वो चार बॉक्सेस अलग अलग पहुंचे हैं कि जैसे पहुंचना था वैसे पहुंचा। तो प्रेजेंटेशन लेयर कहता है कि उसको जैसा दिखना चाहिए वैसा ही दिखना चाहिए, यानी जैसा हमने भेजा है वैसा ही आना चाहिए। अगर हमने इमेज भेजी है तो इमेज ही पहुंचनी चाहिए, इमेज करप्ट नहीं होनी चाहिए। स्टार्टिंग टाइम में आपने देखा होगा तीन साल चार साल पहले जब इमेजेस भेजते थे इमेजेस क्रैश कर जाते थे, इसका मतलब वहां पे प्रेजेंटेशन लेयर प्रॉपरली वर्क नहीं कर पाई है। मतलब जैसा इनक्रिप्ट किया गया था वैसा ही डिक्रिप्ट किया जाना चाहिए। यानी इसके एग्जाम्पल से दे सकते हैं, जैसे इसका एग्जाम्पल आता है A S C I code, ASCII code, American Standard Code for Information Interchange, ये इसका एग्जाम्पल है कि वैसा ही दिखना चाहिए। Then आता है एप्लीकेशन। एप्लीकेशन का मतलब हम वो जो नेटवर्क फाइल पहुंची है वो यूज़ कैसे की जाएगी। तो देखिए आप इंटरनेट यूज़ कैसे कर सकते हो, यूज़ करने के लिए आपको क्या चाहिए, या तो कोई ईमेल ब्राउज़र होना चाहिए, या तो कोई एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होना चाहिए, या तो कोई ऐप होना चाहिए, या तो कोई ऑनलाइन सॉफ्टवेयर होना चाहिए। इन्हीं के थ्रू आप यूज़ कर सकते हैं ना। यानी इसके एग्जाम्पल क्या हो जाते हैं, अब हम बात कर लेते हैं इनके एग्जाम्पल्स के साथ साथ, ठीक है। इनके एग्जाम्पल्स की बात कर लेते हैं एक बार। देखिए एप्लीकेशन, कोई ना कोई एप्लीकेशन, अगर आपको मोबाइल पे भी नेट चलाना है तो चलाएंगे कैसे? फेसबुक या तो ऐप के थ्रू चलेगी या फेसबुक डॉट कॉम के थ्रू चलेगी। फेसबुक डॉट कॉम के थ्रू चलेगी यानी वहाँ पे एच टी टी पी आएगा पहले, ठीक है। एच टी टी पी का मतलब hyper text transfer protocol. Gmail, या तो आप जीमेल ऐप के थ्रू करोगे या फिर गूगल पे जाकर के जीमेल खोलोगे, ब्राउज़र पे जाकर के। अगर आप ब्राउज़र पे जाके खोलते हो तो ठीक, अगर आप ऐप पे खोलते हो तो वहाँ पे एफ टी पी आएगा। क्या आएगा? File transfer protocol. ऐसे ही प्रेजेंटेशन लेयर्स का के कोड एग्जांपल क्या होते हैं, A S C double I, यानी कैसे कैसे वो डेटा ट्रांसफर्स होगा, उसके किसके एग्जांपल्स हैं, ये एस्काई कोड के एग्जांपल्स हैं। यहाँ पे क्या होता है आपका एग्जांपल, एस डी पी होता है आपका एग्जांपल, एक तरीके से ले सकते हैं। ट्रांसपोर्ट लेयर का एग्जांपल क्या होता है, डी एन एस होता है, यानी domain name system. D N S किसका होता है आपका, कि डोमेन जो भेजा गया है उसी डोमेन पे पहुंचे। ये किसका एग्जाम्पल है आपका, ट्रांसपोर्ट लेयर का। नेटवर्किंग का एग्जाम्पल क्या होते हैं, नेटवर्किंग एग्जाम्पल होते हैं आपकी राउटिंग, यानी जो आपकी रूटिंग डिवाइसेस होती हैं या राउटर जो होता है वो आता है आपका नेटवर्किंग लेयर पे। अगर हम बात कर ले डेटा लिंक लेयर पे, तो डेटा लिंक लेयर जो होती है इसके भी दो पार्ट होते हैं। एक कहलाता है मीडिया एक्सेस कंट्रोल, यानी जिसको हम कहते हैं मैक एड्रेस, किसी भी डिवाइस का फिजिकल एड्रेस। एक होता है logical link control, logical link control, link लिख देते हैं भाई, ठीक है। यानी जो डेटा लिंक एड्रेस लेयर होती है इसको भी दो पार्ट में बांटा जाता है। तो ये थी हमारी सात लेयर्स। एक बार हम इन लेयर्स के बारे में फिर से देख लेते हैं। पहले layer physical layer, physical layer का काम क्या होता है, ये तीन लेयर हार्डवेयर लेयर क्यों कहलाती हैं, एक बार फिर से समझ लेते हैं। देखिए कोई भी डिवाइस या कोई भी डेटा आप नेटवर्किंग पे भेजते हैं तो जब वो भेजा जाता है सबसे पहले वो फिजिकल लेयर पे होता है, फिर वो अटैच होता है तब वो होता है डेटा लिंक लेयर पे, फिर वो नेटवर्क डिसाइड करता है राउटिंग के थ्रू तो वो होता है नेटवर्क लेयर पे, then वो ट्रांसपोर्ट हो जाता है, ठीक है, then वहाँ पे होता है वो ट्रांसपोर्ट लेयर पे। Then उसका क्या होता है, एक टाइम ड्यूरेशन सेट होता है कि इतनी ड्यूरेशन में पहुँचना चाहिए, यानी ये होता है सेशन लेयर में। सेशन के बाद वो जैसा पहुँचना है वैसा ही पहुँचना चाहिए, यानी प्रेजेंटेशन लेयर, और वो पहुँच गया है उसको देखेंगे कैसे, उसको यूज़ कैसे करेंगे, यानी एप्लीकेशन लेयर, ठीक है। तो ये होती हैं osi model की सात लेयर्स। इसको आराम से समझ लिया।
इनके एग्जाम्पल्स भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं। क्यों है एग्जाम्पल, एक बार अंडरलाइन कर देते हैं सारे के सारे एग्जाम्पल्स। देखिए फिजिकल लेयर के एग्जाम्पल क्या है, ए टी एम और इथरनेट, एसिंक्रोनस ट्रांसफर मोड और इथरनेट। डेटा लिंक लेयर्स के दो पार्ट होते हैं, मीडिया एक्सेस कंट्रोल और logical link control. Networking layers पे हमारी आती है राउटिंग, ठीक है। ट्रांसपोर्ट लेयर पे हमारा आता है डी एन एस, जिसको हम heart of O S I model भी कहते हैं। सेशन लेयर पे आता है हमारा S D P. Presentation layer में आते हैं हमारे एस्काई कोड, इसके अलावा E B C D I C, ठीक है। ये कोड भी हमारे किस पे आते हैं, प्रेजेंटेशन लेयर्स पे। इसके अलावा अगर एच टी एम एल वगैरह होते हैं वो सब भी इन्हीं पे आते हैं। Then last layer होता है एच टी पी, जिस पे हमारा होता है एप्लीकेशन लेयर, जिस पे H T P, F T P या टेलनेट, ये सब के सब आपके जितने भी ऐसे सॉफ्टवेयर या ऐसे ऐसे आपके प्रोटोकॉल्स होते हैं जो कि आपके नेट को यूज़ करने के लिए ऑथेंटिकेट करते हैं या जिनके थ्रू यूज़ किया जाता है, वो सारे के सारे आपके एप्लीकेशन लेयर्स पे आते हैं। तो ये थी हमारी सात लेयर्स। एक बार सातों लेयर्स के ऑर्डर याद कर लेते हैं। सबसे पहले ऑर्डर का एकदम कीवर्ड याद कर लीजिए, प्यारे दोस्त नरेंद्र तुम्हारी शादी पे आऊँगा, ठीक है। प्यारे दोस्त नरेंद्र तुम्हारी शादी पे आऊँगा। Physical layer, data link layer, P for physical layer, D for data link layer, N for networking layer, T for transport layer, S for session layer, P for presentation layer and A for application layer, ठीक है। ये थे बेसिक से आपकी सात लेयर्स का ऑर्डर। सेंडर के अकॉर्डिंग पहली लेयर कौन सी होती है, एप्लीकेशन लेयर, क्योंकि सेंडर के अकॉर्डिंग हम ऊपर से चलते हैं नीचे। और अगर रिसीवर के अकॉर्डिंग बात की जाए तो पहली लेयर होती है हमारी फिजिकल लेयर। अगर इसमें क्वेश्चंस कैसे बनते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इन ओएसआई मॉडल्स पे कैसे क्वेश्चंस बनते हैं उनको डिस्कस करते हैं। जैसे अगर पूछा जाए जेपीईजी जो कि एक फाइल का टाइप है, ये कौन सी लेयर में आता है, तो देखिए जेपीईजी क्या है, फाइल को दिखाता है कि फाइल दिखेगी कैसे, दिखाता है यानी प्रेजेंटेशन लेयर, ठीक है। जेपीईजी किसका आ गया आपका, प्रेजेंटेशन लेयर हो गया। अगर आपसे पूछा जाए सिक्योरिटी के लिए कौन सी लेयर होती है, तो सिक्योरिटी के लिए क्या होती है, हमारी सेशन लेयर होती है। अगर आपसे पूछा जाए डोमेन नेम सिस्टम किस लेयर पे आता है, तो वो हमारा आता है ट्रांसपोर्ट लेयर्स पे। अगर हमारा पूछा जाए कि आपसे फाइबर केबल किस पे आती है, ऑप्टिकल फाइबर केबल किस पे आती है या कोएक्सियल केबल किस पे आती है। देखिए केबल्स क्या हैं, केबल्स वो सेटअप है जो कि सबसे पहली लेयर में आता है। नेट कनेक्टिविटी के लिए हमें केबल चाहिए ना, तो जैसे ईथरनेट केबल आती है तो फाइबर ऑप्टिक केबल भी आपकी किसी में आएगी, इसी में आएगी, या फिर आपका फाइबर फाइबर लिख देते हैं भाई। इसके अलावा अगर कोएक्सियल पूछा जाए तो कोएक्सियल केबल भी, यानी जितनी भी आपकी केबल होती है वो सारे के सारे किस पे आएंगे आपकी फिजिकल लेयर्स पे आती हैं, ठीक है। अगर I P address की बात की जाए, जैसे I P address जिसके थ्रू नेटवर्किंग डिसाइड होती है, देखिए I P address क्या होता है, नेट पे किसी भी चीज़ का एड्रेस। तो अगर नेट पे हम बात करते हैं तो I P address किस पे आ जाएगा आपका, नेटवर्किंग लेयर पे आ जाएगा, यानी राउटिंग के साथ साथ क्या आ जाता है इस पे, I P addresses, ठीक है। देखिए ये एक्स्ट्रा क्वेश्चंस हैं जो कि बनते हैं। अगर आपसे पूछा जाए T C P transport, T C P क्या होता है भाई, तो टी सी पी टी से आ रहा है ना, सिंपल सी बात है, ट्रांसपोर्ट को प्रोटोकॉल्स, ये क्या होता है, सिंपल सी बात है, ट्रांसपोर्ट से आ रहा है तो ट्रांसपोर्ट लेयर पे आता है। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। जैसे रिसीवर की तरफ से पहली लेयर कौन सी हो गई, फिजिकल लेयर हो गई। क्वेश्चन इसमें बनता है कि वो कौन सी लेयर है जो ट्रांसपोर्ट लेयर के बाद और प्रेजेंटेशन लेयर के बीच में आती है, तो वो कौन सी होती है, सेशन लेयर। अगर ये पूछा जाए किस लेयर को heart of O S I model कहा जाता है, तो हमारा आंसर होगा ट्रांसपोर्ट लेयर्स। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो ओ एस आई पे बनते हैं, तो इनको आप आराम से समझिए। और हाँ, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करते रहिएगा, ठीक है, ताकि हमें मोटिवेशंस मिलता रहे। कहानी आपको कैसी लगी थी प्यारे दोस्त नरेंद्र, तुम्हारी शादी पे जरूर आएगा, ये भी हमें जरूर बताइएगा। ये जो ट्रिक है सारी लेयर्स को याद करने वाली, ये आपको कैसे लगी। सो इसके साथ में ओ एस आई model को कंप्लीट करते हैं। I hope आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा और बहुत ईजिली वे में समझाने की मैंने भी कोशिश की है। सो ये थी ओ एस आई model की कंप्लीट एनालिसिस, सातों लेयर्स, उसके एग्जाम्पल्स एंड एवरीथिंग। सो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा, कोई भी डाउट हो तो आप उसमें कमेंट कर सकते हो, और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करिएगा ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। आपके लाइक से ही हमें मोटिवेशंस मिलता है और इसी तरीके के आप जो भी वीडियोस हमसे बनवाना चाहते हैं आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you all of you.